हेलो दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों अब हम एनालिसिस करेंगे bank nifty के बारे में, कल के दिन हम किस तरीके से प्रॉफिट बना सकते हैं, किन किन स्ट्रेटेजी के अकॉर्डिंग, उन सिचुएशन को डिस्कस करेंगे। लेकिन उससे पहले कुछ लॉजिक्स डिस्कस कर लेते हैं जो कि ट्रेड लेने में काफी मदद करते हैं। अब जैसे कि मैं आपको एक बात हमेशा कहता हूं कि एक तो बड़ी बुलिश कैंडल, बड़ी बियरिश कैंडल, बड़ी गैप अप ओपनिंग, बड़ी गैप डाउन ओपनिंग और साइडवेज मार्केट, इन चीजों को आपको अवॉइड करना होता है, ट्रेड नहीं करनी होती, क्योंकि अगर आप ट्रेड करने की कोशिश करेंगे तो ये आपको ट्रैप कर देगी, ट्रैप में फंसा देगी। इसी तरह की सिचुएशन यहां पे क्रिएट होती है, जैसे कि आज आपके साथ हुआ होगा। आज आपको यहां पे मैंने 5 मिनट का टाइम फ्रेम लगा के रखा हुआ है, ध्यान से देखो, एक बड़ी बुलिश कैंडल आपको दिखाई दे रही है और इस बड़ी बुलिश कैंडल ने 1 मार्च के डे हाई का ब्रेकआउट देके क्लोजिंग कर दी। अब यहां पे काफी लोग ये सोचेंगे कि Previous Day High का ब्रेकआउट हो चुका है तो इसका मतलब स्ट्रेटजी एक्टिवेट हो सक-, हो चुकी है, तो बाइंग कर लेनी चाहिए। दोस्त आप रूल ध्यान से नहीं पढ़ते हो, काफी लोगों की क्यों मैंने डिस्कस किया, इसे ध्यान से समझ लो। मैं प्रॉपर इतना बेहतरीन आपको लॉजिक बताऊंगा जो आपको आगे काफी मदद करेगा। भाई देखो, यही बहुत ही छोटी-छोटी चीजें होती है जो आपके प्रॉफिट और लॉस को डिसाइड करती है। कैसे, रूल क्या है? मान लो ये Previous Day High है, इसका ब्रेकआउट मिल गया तो ये कैंडल बनी है, जब इससे ऊपर मार्केट जाता है एक तो तब आपकी स्ट्रेटजी एक्टिवेट होती है। पहली चीज, क्या यहां ऐसा हुआ? बिल्कुल भी नहीं हुआ। भाई पहली वाली ग्रीन कैंडल ने ब्रेकआउट जरूर दिया है Previous Day High का, क्लोजिंग भी दे दी, क्या इससे ऊपर कैंडल गई है कि नहीं? नहीं गई है, तो इसका मतलब स्ट्रेटजी एक्टिवेट नहीं हुई है। सिर्फ ब्रेकआउट हुआ था और हम बाइंग के लिए रेडी हो गए थे कि बाइंग हम करेंगे, लेकिन अगर कैंडल ऊपर जाती, अब मान के चलो कैंडल ऊपर चली जाती, ये भी केस हम यहीं पे डिस्कस कर लेते हैं। मान के चलो यहां पे ये Previous Day High हो गया। देखो लॉजिक मैं इसलिए डिस्कस करता हूं जिससे आपकी लर्निंग बढ़े। उम्मीद है ये आपको मतलब अच्छा लगता होगा, अगर अच्छा नहीं लगता होगा तो आपको कमेंट करके बताना है, हम सिर्फ, अ, मतलब कल की स्ट्रेटजी डिस्कस कर देंगे। का गैप अप ओपन खुला तो क्या करना है, गैप डाउन ओपन खुला क्या करना है, फ्लैट खुला क्या करना है, इस तरह की डिस्कशन कर देंगे। पर जो मैं डिस्कस कर रहा हूं ये डिस्कस करना मेरे हिसाब से जरूरी है, क्योंकि यहीं पे एक्सपीरियंस काम आता है, यहीं पे स्ट्रेटजी किस तरीके से काम करती है वो चीजें काम आती है, काफी कुछ सीखने को मिलता है। तो अब, अब हम क्या दे रहे हैं, यहाँ पे Previous Day High का ब्रेकआउट मिला है लेकिन कैंडल इससे ऊपर नहीं गई। अब एक एग्जांपल भी यहीं पे डिस्कस कर लेते हैं। मान लो कैंडल ये था Previous Day High, कैंडल ने इसका ब्रेकआउट दे दिया और कैंडल इसका भी ब्रेकआउट देके ऊपर चली जाती, तो क्या हम ट्रेड करते? बिल्कुल भी नहीं करते। क्यों नहीं करते? क्योंकि यहां पे क्या बन रहा है, बड़ी कैंडल बन रही है। और बड़ी कैंडल को मैं हमेशा कहता हूं, बड़ी चाहे बुलिश बने चाहे बियरिश बने, यानी कि ये ग्रीन ये रेड, बड़ी गैप अप ओपनिंग हो, बड़ी गैप डाउन ओपनिंग हो, साइडवेज मोमेंटम हो, छेड़ना मत मार्केट को, क्योंकि ये मैं आपको एक्सपीरियंस से कह रहा हूं, क्योंकि ज्यादातर आपको ट्रैप मिलेंगे। तो इसलिए हम बेहतर है प्राइस एक्शन बनने का इंतजार करते हैं। तो यहां पे फिर से एक सवाल आ गया, प्राइस एक्शन बनने का इंतजार करते, तो किस तरह का प्राइस एक्शन बनता? भाई मैं आपको एक बात हमेशा कहता हूं, अगर ट्रेन चल रही है तो चलती ट्रेन में घुसने की कोशिश नहीं करेंगे, ये हमारे लिए एक प्लेटफॉर्म बनाएगी, उस प्लेटफॉर्म पे ये रुकेगी, उस प्लेटफॉर्म की रेस्पेक्ट करेगी, या तो वहां पे जाके ये साइडवेज हो जाएगी या फिर वापिस आके उसे रिटेस्ट करेगी, फिर मोमेंटम दिखाएगी, यानी कि हमारे लिए बीच बीच में ये प्लेटफॉर्म बना के चलती रहेगी और हम उन्हीं प्लेटफॉर्म का इंतजार करेंगे इस ट्रेन में घुसने के लिए, जिससे कि हमें प्रॉफिट हो सके। तो यहां पे हमारा प्लेटफॉर्म क्या बन सकता था? अगर ये वाला केस होता कि मार्केट इसका ब्रेकआउट दे के चलता तो प्लेटफॉर्म क्या बनता? क्योंकि अब मान के चलो ये भी बुलिश मोमेंटम, इसका ब्रेकआउट दे के मार्केट चला, ये भी बुलिश, तो प्लेटफॉर्म तब बनता अगर मार्केट वापस आता, रिटेस्ट करता कुछ लेवल पे, फिर मोमेंटम दिखाता, तो हमारे लिए एक प्लेटफॉर्म क्रिएट करता, एंट्री बनती। और यहां पे हमारी कौन सी स्ट्रेटेजी काम करती? यहां पे हमारी स्ट्रेटेजी काम करती ट्रेडिंग डे हाई के ब्रेकआउट वाली, क्योंकि जब मार्केट इसका ब्रेकआउट देके जाता, एक डे हाई बन जाता हमारा, ट्रेडिंग डे हाई बन जाता, फिर मार्केट वापस आता, रिटेस्ट करता, फिर ब्रेकआउट देता, तो ट्रेडिंग डे हाई के ब्रेकआउट वाली, ठीक जैसे मार्केट ने यहां पे काम किया। अब ये बुलिश कैंडल बन गई, मार्केट ने फिर से इसका ब्रेकडाउन दे दिया। ध्यान से समझो, सारी चीजों को ध्यान से समझो जो मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं। यहां पे मार्केट ने Previous Day High का ब्रेकआउट दिया, लेकिन इसके अकॉर्डिंग हमने एंट्री नहीं ली। मार्केट वापस आ गया, वापस आके Previous Day High का ब्रेकडाउन दे दिया। अब काफी लोग सोच रहे होंगे कि यहां पे Previous Day High के ब्रेकडाउन वाली स्ट्रेटेजी एक्टिवेट हो जानी चाहिए। भाई किसी ने अगर उस स्ट्रेटेजी के अकॉर्डिंग एंट्री भी ली होगी तो उसका प्रॉफिट हो गया होगा, लेकिन नहीं लेनी थी एंट्री। लॉजिक समझाता हूं मैं आपको। यह भी आपको बड़ी कैंडल दिखाई दे रही है, इससे अगली भी आपको बड़ी कैंडल दिखाई दे रही है, यानी कि जब हम पहली स्ट्रेटेजी को अवॉइड कर चुके हैं, उसके अकॉर्डिंग पोजीशन नहीं ली, अगर मान के चलो कुछ इस तरह की सिचुएशन होती, कैंडल सिर्फ इतनी सी बनती, भाई Previous Day High का मार्केट ने ब्रेकडाउन दे दिया, तो हम यहां पे ट्रेड ले सकते थे। टारगेट क्या रख के, यही ट्रेडिंग डे लो वाला जो इस बुलिश कैंडल का लो बना है, यही टारगेट लेके हम पोजीशन ले सकते थे।
देखो मैं सारे लॉजिक आपको एक्सप्लेन कर रहा हूं, इतना सिंपल कोई नहीं बताने का, इतने लॉजिक आपको डिटेल में कोई नहीं समझाने का। मैं आपके सारे डाउट क्लियर कर रहा हूं, क्योंकि फिर आप कमेंट करते रहते हो कि सर यहाँ पे इस तरीके से एंट्री ले लेते, सर यहाँ पे इस तरीके से एंट्री ले लेते, वो क्यों एक्टिवेट नहीं होती, इसलिए मैं आपके सारे डाउट यहाँ पे क्लियर कर रहा हूं। तो यहाँ पे हम अब प्राइस एक्शन बनने का इंतजार कर रहे हैं। भाई मार्केट अब हमें एक रेंज पता चल चुकी है। भाई जैसे ही मार्केट नीचे आया, मार्केट ने एक रेंज बना दी, ये हमारे लिए बना दिया मार्केट ने ट्रेडिंग डे लो, ये मार्केट ने बना दिया हमारे लिए ट्रेडिंग डे हाई। हमने इसे मार्क करके छोड़ दिया। भाई अगर इससे नीचे जाएगा तो हम रिस्क लेंगे, सेलिंग पोजीशन बनाएंगे। इससे अगर ऊपर जाएगा तो हम रिस्क लेंगे, बाइंग पोजीशन बनाएंगे, प्रॉपर स्टॉप लॉस लगा के, नहीं तो बाकी टाइम हम इंतजार करेंगे अगर इस जे, इस रेंज में रहेगा। तो मार्केट ने किया भी वैसे ही। भाई यहां पे जब सपोर्ट लेके मार्केट ने बाउंस किया, कोई खास मोमेंटम नहीं दिया ऊपर की साइड, मतलब स्कैल्पिंग के मौके तो दिए लेकिन कोई एक प्रॉपर मोमेंटम दे दिया हो नहीं दिया। हालांकि यहां पे और भी स्ट्रेटजीज एक्टिवेट हो सकती है, जैसे कि यहां पे मार्केट सपोर्ट लेके बाउंस कर गया तो ट्रेडिंग डे मतलब Previous Day High, जो 1 मार्च का डे हाई है, इसे हम टारगेट लेके एक पोजीशन ले सकते थे। लेकिन ये जब आपको बहुत ज्यादा एक्सपीरियंस हो जाए इस तरह के रिस्क तब लेनी चाहिए, या आपके पास बेहतरीन प्रॉफिट हो या एक अच्छी कैपिटल हो, तब इस तरह के रिस्क लेके आप स्कैल्पिंग करके प्रॉफिट बना सकते हैं। मेन जो हमारी एंट्री बनी है वो यहां पे बनी है, और यहां पे कौन सी एंट्री बनी है, हमारी बनी है ट्रेडिंग डे लो का ब्रेकडाउन, क्योंकि हमने जो अपनी रेंज बना ली थी, ट्रेडिंग डे लो को हमने मार्क कर लिया था, ट्रेडिंग डे हाई को हमने मार्क कर लिया था, और जैसे ही इसका ब्रेकडाउन मिला तो आपके लिए एक्टिवेट हो गई ट्रेडिंग डे लो के ब्रेकडाउन वाली स्ट्रेटेजी। इसके अकॉर्डिंग आपको बेहतरीन मोमेंटम मिला होगा। सीधा सीधा टारगेट भी अगर हम देखें, Previous Day Low आपका टारगेट, हालांकि मार्केट उससे नीचे भी गया है, तो आपको बेहतरीन मोमेंटम मिला है। सिचुएशन समझ में आई दोस्तों? मैं आपको यहां से एक सवाल पूछना चाहता हूं, आपको ईमानदारी से कमेंट करना है। आज मैंने ये लॉजिक आपको एक्सप्लेन किया, कितने लोगों को पसंद आया, पहली तो आपको ये कमेंट करना है। दूसरा, कितने लोग चाहते हैं कि लॉजिक को वीडियो से हटा दिया जाए, मतलब जो मैं आपको ये एक्सप्लेन कर रहा हूं ये लॉजिक हटा दिया जाए। देखो मैं हर रोज तो आपको लॉजिक वीडियो प्रोवाइड नहीं करा सकता, ये आपको भी पता है, क्योंकि बहुत ज्यादा टाइम लग जाता है लॉजिक को एक्सप्लेन करने में। लेकिन 2 टू 3 वीडियोस हो सकती है वीक में, मैं प्लान कर सकता हूं, इतना मैं टाइम निकालने की कोशिश करूंगा। कितने लोग चाहते हैं या फिर कितने लोग ऐसा चाहते हैं कि इन्हीं वीडियो के अंदर हम डिस्कस करते रहे टाइम टाइम पे, जहां जहां पे हमें लॉजिक एक्सप्लेन करने की जरूरत है। आज मैंने क्यों किया, इसके पीछे का लॉजिक ये था एक्सप्लेन करने का, आज बहुत सारी स्ट्रेटेजीज एक्टिवेट हो रही थी, तो समझाना जरूरी था कि कौन सी स्ट्रेटेजीज को अवॉइड करना है, कौन सी स्ट्रेटेजी के अकॉर्डिंग आपको पोजीशन लेनी है, वो सारी चीजें समझाना थोड़ा सा जरूरी था क्योंकि बहुत सारी स्ट्रेटेजीज थी। Previous Day High का ब्रेकआउट मिला, फिर वहां पे हमारी स्ट्रेटेजी एक्टिवेट नहीं हुई, फिर, फिर Previous Day High का ब्रेकडाउन मिल गया, वहां पे हमारी स्ट्रेटेजी एक्टिवेट नहीं हुई, फिर यहाँ पे मार्केट ने इस सपोर्ट जोन पे सपोर्ट लिया, यहाँ पे कोई स्कैल्पिंग करता तो बेहतरीन प्रॉफिट हो सकता था। फिर तीसरी स्ट्रेटेजी यहाँ पे एक्टिवेट हुई, ट्रेडिंग डे लो का ब्रेकडाउन मिला, इसके अकॉर्डिंग काफी बेहतरीन मोमेंटम भी मिला और अच्छा प्रॉफिट भी मिला। तो आपको बताना है, तीन सवाल मैं फिर से रिपीट करता हूं, कितने लोग चाहते हैं कि जो जरूरत है वो वीडियो में ही डिस्कस कर दिया जाए, पहली चीज। दूसरी चीज, कितने लोग चाहते हैं कि अलग से वीडियो प्रोवाइड की जाए लेकिन हर रोज नहीं प्रोवाइड की जाएगी, आपको 2 टू 3 वीडियोस पर वीक प्रोवाइड करा दी जाएगी। आगे बढ़ते हैं, आज काफी कुछ डिस्कशन कर दिया, उम्मीद है आपको ये बोरिंग नहीं लगेगा जो मैंने एक्सप्लेन किया है। फिलहाल हम समझते हैं, जल्दी जल्दी समझेंगे क्योंकि नहीं तो वीडियो काफी लंबी हो जाएगी। अगर फ्लैट ओपन होके पॉजिटिव मोमेंटम आया तब क्या करेंगे? यहाँ पे मैंने आपके लिए दो लाइन ड्रॉ कर रखी है। ऊपरले वाला लाइन की बात करेंगे 40,518 की है जो कि हमारा 22 का डे हाई है। निचले वाला लाइन की बात करेंगे 40,315 है जो कि आज का 2 मार्च का डे लो है। जब तक मार्केट आपको इस जोन में दिखाई देता है आपको मार्केट में कोई भी पोजीशन नहीं बनानी चाहिए, आपको मार्केट को जस्ट ऑब्जर्व करना चाहिए। अब यहां पे हम डिस्कशन करते हैं, अगर फ्लैट ओपन होके पॉजिटिव मोमेंटम आया, पहली चीज आप स्कैल्पिंग कर सकते हो, टारगेट क्या रहेगा यही वाला 40,518, लेकिन बेहतर बाइंग अपॉर्चुनिटी आपको इसके ब्रेकआउट के बाद मिलेगी। अगर वॉल्यूम अच्छा खासा रहा, अगर वॉल्यूम अच्छा खासा ना रहा तो अवॉइड कर देना, लेकिन जैसे ही आपको इसका ब्रेकआउट मिलेगा तो जो 2 मार्च का डे हाई है इसको आप टारगेट रखते हुए एंट्री ले सकते हैं 40,700, हायर प्रोबेबिलिटी रहेगी। अगर इसका भी ब्रेकआउट मिला फिर आप इसके डे हाई तक देख सकते हैं, ये डे हाई नहीं सॉरी ये स्विंग था 40,700, इसका ब्रेकआउट मिला तो आप डे हाई तक का रख सकते हैं 40,000, ये 800 के अराउंड रहेगा। सिचुएशन क्लियर हो गई। अगर फ्लैट ओपन होके नेगेटिव मोमेंटम आया उस सिचुएशन पे हम क्या करेंगे? उस सिचुएशन पे ध्यान से समझो, ये वाला जो लेवल था याद आया कुछ भाई, ये जो हमारे लिए एक रेजिस्टेंस बना हुआ था, फिर 1 मार्च को मार्केट ने इसका ब्रेकआउट दिया, मार्केट ने इस पे सपोर्ट लिया, रेस्पेक्ट की, आज इसका फिर से मार्केट ने ब्रेकडाउन दे रखा है, या आप ये कह सकते हैं मार्केट एग्जैक्ट सपोर्ट लेवल पे खड़ा है।
तो अगर यहाँ पे सपोर्ट लेवल पे खड़ा होके फ्लैट ओपन होके आपको हैमर नजर आ जाए या पिन बार बुलिश कैंडल नजर आ जाए तो आपको यहीं से ही बाइंग अपॉर्चुनिटीज मिल जाएगी। टारगेट यही रहेंगे आपके जो मैंने आपको बताए, ठीक है। लेकिन अगर मार्केट इसका ब्रेकडाउन दे के चला तो यहाँ पे दो कंडीशन हमारी एक्टिवेट हो जाएगी। पहली चीज, एक तो आपको Previous Day Low का ब्रेकडाउन मिल जाएगा, पहली चीज। दूसरी चीज, जो हमारे लिए ये एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है, आपको इसका भी ब्रेकडाउन मिल जाएगा। समझ में आया मैंने आपको क्या समझाया? एक तो Previous Day Low का ब्रेकडाउन मिल रहा है, दूसरी चीज जो हमारे लिए एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है, आपको इसका भी ब्रेकडाउन मिल रहा है। तो आपके लिए यहाँ पे दो दो चीजें एक्टिव हो रही है, तो इसके अकॉर्डिंग आप सेलिंग पोजीशन बनाएँगे। और इसमें जो आपके टारगेट रहेंगे, पहला टारगेट तो यही रहेगा, ये वाला जोन 40,200। अगर आपको इसका ब्रेकडाउन मिलता है तो आप देखेंगे 28 फरवरी का जो डे लो है ये आपके लिए अगले सपोर्ट के रूप में काम करेगा। अगर इसका ब्रेकडाउन मिला फिर 40,000 हमारे लिए काफी इंपॉर्टेंट लेवल है, जो कि आपको पता है। फिर 40,000 पे क्या प्राइस एक्शन बनेगा हम उसी के अकॉर्डिंग <coughs> पोजीशन लेंगे। अगर यहाँ पे हैमर बना या पिन बार बुलिश कैंडल बनी तो उसके अकॉर्डिंग हम पोजीशन ले सकते हैं। एक सबसे इंपॉर्टेंट सवाल मेरे कमेंट याद आ गया, एक भाई का यह भी कमेंट आया था कि सर जो हैमर है और पिन बार बुलिश कैंडल है, खासकर उसने हैमर का डिस्कशन किया था, <coughs> सॉरी, ये फेल हो जाते हैं कभी-कभी, उसने डिस्कस किया था। बिल्कुल सच बात है, कभी-कभी ये फेल होगा, हर स्ट्रेटेजी फेल होगी। जो मैं आपको स्ट्रेटेजी बताता हूं वे भी फेल होगी, जो कोई दूसरा स्ट्रेटेजी बताता है वो भी फेल होता है। 100% कुछ भी परफेक्ट नहीं होता है, ये आपको पता रहना चाहिए। इसलिए मैं आपको कहता हूं कि अगर आपकी स्ट्रेटेजी की एक्यूरेसी 50 टू 60% भी है, यानी कि अगर आप 50% की भी हम बात करें, अगर आप 10 बार इस स्ट्रेटेजी को अप्लाई करते हो और आपका केवल और केवल 5 बार प्रॉफिट होता है और 5 बार लॉस होता है, तब भी आप एक प्रॉफिटेबल ट्रेडर बन सकते हैं अगर आपका रिस्क रिवॉर्ड 1:2 है। यानी कि जब प्रॉफिट हो रहा है आप 2 अचीव करने की कोशिश कर रहे हैं और जब लॉस हो रहा है तो आप 1 अचीव करने की कोशिश कर रहे हैं। यानी कि 10 पॉइंट का अगर आपका स्टॉप लॉस है तो आपका टारगेट क्या है, 20 पॉइंट का। समझ में आया मैं आपको क्या समझाना चाह रहा हूं? तो आप एक प्रॉफिटेबल ट्रेडर बन सकते हैं। तो स्ट्रेटेजी बिल्कुल फेल होती है, उसने सही ऑब्जर्व किया जिसने भी ऑब्जर्व किया, इसलिए तो हम स्टॉप लॉस लगाते हैं। मान लो अगर हम हैमर पे ट्रेड लेंगे तो स्टॉप लॉस कहां होगा, हैमर के लो के नीचे। भाई बाई चांस अगर ये फेल होता है तो हमारा स्टॉप लॉस हिट हो जाएगा। स्टॉप लॉस ज्यादा बड़ा नहीं है, लेकिन जो ये टारगेट देके जाता है ये बहुत ज्यादा बड़ा है, 1:2 से भी ज्यादा बड़ा है। बड़े मोमेंटम को कैच करने के मैंने आप, मैंने आपको बताया कि स्टॉप लॉस को आप ट्रेल करके बड़े मोमेंटम को पकड़ सकते हैं। समझ में आया? हर स्ट्रेटेजी फेल होती है, तो इस बात को आपको सोचना है। अगर कोई आपसे ये कह रहा है कि मेरी स्ट्रेटेजी कभी भी फेल नहीं हो रही है तो वो कुल मिला के झूठ कह रहा है। हर स्ट्रेटेजी फेल होती है। इसलिए तो मैं कहता हूं कि स्किल पे फोकस करो, लर्निंग पे फोकस करो, आपकी नॉलेज इंक्रीज होगी और आप अपनी स्ट्रेटेजी की एक्यूरेसी बढ़ा सकते हैं। आपको आइडिया लगने लग जाते हैं कि यहां पे हम इस ट्रेड को अवॉइड करते हैं। अब मान के चलो मैं आपके साथ एक एग्जांपल हर रोज डिस्कस करता हूं। हैमर बना, ऊपर ही रेजिस्टेंस आ गया, आपने हैमर पे पोजीशन बना ली, बाइंग कर ली, स्टॉप लॉस आपने यहां पे लगा दिया। इस रेजिस्टेंस की मार्केट ने रेस्पेक्ट करी और मार्केट यहां से रिवर्स हो गया, तो आपका एसएल हिट होगा। तो समझदारी किसमें है कि भाई इस रेजिस्टेंस का भी मार्केट ब्रेकआउट दे दे तभी हम पोजीशन लेंगे। समझ में आया ना? जिसने हैमर के ऊपर ही पोजीशन ले ली, रिवर्स हो गया तो उसकी स्ट्रेटेजी फेल हो गई। जिसने रेजिस्टेंस के ब्रेकआउट का इंतजार करा, भाई अगर ब्रेकआउट नहीं मिलता तो उसने ट्रेड नहीं किया, इसका मतलब वो प्रॉफिट में है, उसने अपनी कैपिटल को सुरक्षित किया। अगर इस रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट देके चल रहा है मार्केट तो वो फिर प्रॉफिट में आ गया। समझ रहे हो ना मैं क्या समझा रहा हूं? आपका एक्सपीरियंस भी बहुत काम करता है कि आप किसी स्ट्रेटेजी को किस तरीके से अप्लाई कर रहे हैं। इसलिए मैं कहता हूं रटने की कोशिश कभी भी मत करना, रटने की कोशिश कभी भी मत करना, गलती से भी मत करना, सीखने की कोशिश करना। सीखने की कोशिश करोगे तो प्रॉफिट बनते चले जाएंगे। चलो आइए अब गैप अप ओपन का डिस्कशन करते हैं। अगर मार्केट गैप अप ओपन हुआ तो हम ये देखेंगे कि कहां पे गैप अप ओपन हो रहा है। पहला हम डिस्कशन करते हैं, मान लो 40,518 के आसपास ही मार्केट ओपन हुआ, इससे थोड़ा बहुत ऊपर या नीचे या इसी लेवल पे। अगर यहां पे ओपन हो, हो रहा है मार्केट और यहां से मार्केट ब्रेकआउट देके यानी कि बुलिश कैंडल आपको दिखाई देती है, ऊपर की तरफ मोमेंटम दिखाई देती है, तो आपको बाइंग अपॉर्चुनिटीज यहां पे मिल सकती है। टारगेट वही रहेंगे आपके ऊपर की साइड जो हमने शुरुआत में डिस्कशन किए थे। लेकिन अगर आपको यहां पे बियरिश कैंडल दिखाई दी है तो आप सेलिंग पोजीशन भी ले सकते हैं। टारगेट रहेगा डे लो तक, जो डे लो बना है। सिचुएशन क्लियर हो गई। अगर मार्केट मान के चलो इससे ऊपर गैप अप ओपन हो रहा है तो बाइंग पोजीशन को अवॉइड करना है, क्योंकि पहले ही बड़ी गैप अप ओपनिंग मिल जाएगी। लेकिन यहां से आप सेलिंग अपॉर्चुनिटी ले सकते हैं। अगर बियरिश कैंडल आपको दिखाई दी, टारगेट पहला टारगेट ये रहेगा 40,518, इसका ब्रेकडाउन मिला तो डे लो आपका दूसरा टारगेट रहने वाला है। अगर गैप डाउन ओपन हुआ मार्केट, हमें इस बात का तो पता है कि एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस जोन था मार्केट, फिलहाल आप कुल मिला के अभी यही समझो कि मार्केट एक सपोर्ट लेवल पे खड़ा हुआ है। तो अगर आपको गैप डाउन ओपनिंग मिल रही है तो हमारा पूरा खेल 40,000 पे डिपेंड करेगा कि भाई अगर बीच में मार्केट गैप डाउन ओपन हो रहा है 40,000 और ये डे लो, सेकंड मार्च का जो डे लो है, इसके कहीं बीच के आसपास, तो यहां से आपको दोनों तरफ अपॉर्चुनिटी मिल जाएगी, बाइंग साइड भी सेलिंग साइड भी। अगर नेगेटिव मोमेंटम दिखाया तो 40,000 तक आप टारगेट लेके चलेंगे, लेकिन अगर यहां से बुलिश मोमेंटम आया तो डे लो तक आपका पहला टारगेट रहेगा। लेकिन अगर मार्केट 40,000 के आसपास है तो सेलिंग को अवॉइड करना, पहले 40,000 पे देखना क्या प्राइस एक्शन बन रहा है। लेकिन अगर यहाँ पे हैमर नजर आ जाए या पिन बार बुलिश कैंडल नजर आ जाए तो बाइंग अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। डे लो तक आपका पहला टारगेट रहेगा। अब मैं आपको सीधा लेके चलता हूं पिवट पॉइंट की तरफ और यहाँ पे हम डिस्कशन करते हैं पिवट पॉइंट के अकॉर्डिंग आपको कहाँ पे सपोर्ट कहाँ पे रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है। लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं, लाइक टारगेट है 5000 लाइक का। आप लाइक नहीं कर रहे हो वीडियो को, वीडियो देख तो रहे हो, लाइक बटन जरूर प्रेस कर दो, इससे हमें ये पता लगता है कि आपको कंटेंट कितना पसंद आ रहा है। अगर bank nifty में फ्लैट पॉजिटिव मोमेंटम आता है उस सिचुएशन पे जो हमारा पहला रेजिस्टेंस बन रहा है 40,442 पे बन रहा है। अगर आपको इसका ब्रेकआउट मिला जो दूसरा रेजिस्टेंस बन रहा है 40,589 पे बन रहा है। अगर आपको इसका भी ब्रेकआउट मिला जो हमें तीसरा रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है 40,735 पे हमें यहाँ पे तीसरा रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है। वहीं बात करें bank nifty में, अगर आपको देखने को मिला एक नेगेटिव मोमेंटम, इस सिचुएशन पे जो हमें पहला सपोर्ट नजर आ रहा है 40,205 पे नजर आ रहा है। अगर आपको इसका ब्रेकडाउन मिलता है जो हमें दूसरा सपोर्ट नजर आ रहा है 40,120 पे नजर आ रहा है। अगर आपको इसका भी ब्रेकडाउन मिला जो हमें तीसरा सपोर्ट नजर आ रहा है। तीसरा सपोर्ट बताने से पहले मैं आपको बता दूं आपके लिए किसी भी तरह का ना तो कोई बाय रिकमेंडेशन है ना ही कोई सेलिंग रिकमेंडेशन है। ये जस्ट educational पर्पज से बनाई गई एनालिसिस वीडियो है। इन्वेस्ट करने से पहले आपको अपनी रिसर्च करनी है, अपने इन्वेस्टर की सलाह लेनी है, क्योंकि प्रॉफिट भी आपका होने वाला है, लॉस की जिम्मेदारी भी आपको अपने आप लेनी है। जो यहाँ पे हमें तीसरा सपोर्ट नजर आ रहा है 40,046 पे आपको यहाँ पे तीसरा सपोर्ट देखने के लिए मिल रहा है। दोस्तों इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट करके मुझे बताइएगा कि आपको एनालिसिस कैसे लग रहे हैं, आपके लिए कितने हेल्पफुल हैं। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, साथ ही साथ बेल आइकन भी प्रेस कीजिएगा जिससे आपको आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन मिल सकेंगे। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी अच्छे कंटेंट के साथ। Thank you.